दोस्तो स्मार्टफोन इस्तमाल करने वाले हर व्यक्ति की जहन में एक क्योस्टन आता है क्या ये स्मार्टफोन मेरी बोल्टी को हारम करता है या डेंजरेस रेडियेशन छोड़ता है तो आप सिंपली ये चेक कर सकते हो आपको सिंपली क्या करना देखो मैं आपको बताता एक सार वैल्यू होती है specific absorption rate इसकी जो limit होती थी पहले government के द्वारा वो 2 watt पर kilogram होती थी यानि अगर आपका mobile phone इससे ज़्यादा radiation छोड़ता है तो वो आपकी body और दिल और दिमाग को हानी पहुंचा रहा है लेकिन अब सरकार ने इसकी value को 1.6 कर दिया है यानि अगर 1.6 से ज़्यादा value है तो आपकी body को दिल और दिमाग को heart attack का खतरा भी बना रहेगा आपको तो यह मतलब dangerous आपके लिए आपको यह scrap कर देना चाहिए आपका mobile phone तो मैं आपको बताता हूँ आप यह कैसे निकाल सकते हो अपने phone में तो आपने simply क्या करना है अपने mobile phone में star hash 07 hash dial करना है तो आपके phone में यह देखो मेरे phone की star value क्या 0.95 watt per kg 8.8 1 gram head और बोड़ी के लिए अलग से आ रहे है तो यह आप देखो अगर यह 0.95 है तो यह ठीक value है अगर यह 1.6 से ज्यादा हो जाती है तो यह harmful है ऐसे ही आप यह जैसे यह है बोड़ी के लिए यह 0.375 से ज्यादा होनी चाहिए ज्यादा नहीं होन पूर्मेंट ने एक नई पूल्स इंट्रोडूस किया है जिसमें अगर star value 1.6 से ज्यादा है तो वो phone scrap करना पड़ेगा ठीक है आप इस्तमाल नहीं कर पाएंगे तो यह video कैसी लगी दोस्तों आपको